हेलो दोस्तों welcome back to the channel new video. दोस्तों आज के इस वीडियो पे हम लोग जो है बात करने वाले हैं रॉयल एनफील्ड की Himalayan 450 versus the Triumph Scrambler 400X। ये एक्स पता नहीं क्यों होता है, मुझे पता नहीं है, लेकिन हाँ इसी के बारे में बात करेंगे। अब वीडियो शुरू करने से पहले मैं कुछ बोलना चाहता हूँ कि I am sure कि बहुत सारे लोग, बहुत सारे नहीं, कुछ लोग ऐसे रहेंगे जो बोलेंगे यार ये कंपेरिजन क्या है, Apple versus orange and all that. आपको ये बताना चाहता हूँ कि हर किसी के पास ये फ्रीडम नहीं रहता है कि हम जो है डिफरेंट पर्पज़ के लिए डिफरेंट मोटरसाइकिल खरीद के रखेंगे, मतलब ऑफ रोड के लिए अलग सा, सिटी के लिए अलग सा, रोड के लिए अलग सा, नहीं होता है यार। जो ये प्राइस ब्रैकेट पे रहता है ना, they always want a motorcycle जिससे आप सब कुछ कर सकते हो, मतलब do it all kind of motorcycle. And actually अगर देखा जाए तो स्क्रैम्बलर है ही वो मोटरसाइकिल। सो इसलिए जिन किसी को भी लगता है ये टॉपिक का नाम देखते ही आपको लगता है कि नहीं ये कंपैरिजन ज़रूरत नहीं है, then please आप जो है वीडियो को इग्नोर कर सकते हो, आपको कमेंट करने की ज़रूरत भी नहीं है, because obvious सी बात है अगर आपके पास वो फ्रीडम है, आपके पास वो पैसा है तो आप ऐसे बातें करोगे, लेकिन हर किसी के पास वो पैसा नहीं रहता है, वो अपॉर्चुनिटी नहीं रहता है। जैसा पार्किंग के इशू मेरे में ऑलरेडी शुरू हो चुका है, मुझे बहुत दिक्कत होता है पार्किंग के लिए, उसके लिए मल्टीपल बाइक्स रखना कोई सेंस बनता ही नहीं है। जी हाँ दोस्तों, इंडियन मार्केट जो है एक प्राइस सेंसिटिव मार्केट है, तो लोग जो है हर चीज़ को तोल मोलते हैं, मतलब बेस्ड ऑन प्राइस। तो because this both bikes fall under the same segment, price segment के हिसाब से, तो इसी की वजह से लोगों में एक कंफ्यूजन डेफिनेटली रहेगा कि मुझे कौन सी मोटरसाइकिल खरीदनी है। अब इस वीडियो पे जो हम लोग जो बहुत ज़्यादा स्पेक्स और वो सबको कंपेयर नहीं करेंगे क्योंकि ऑलरेडी वो सबको हो चुका है। अब जो है मैं अपना एक ओपिनियन, एक नज़रिया बताऊंगा आपको कि मैं किस तरह से क्या फील करता हूँ इन दोनों मोटरसाइकिल के बारे में। तो हो सकता है कि आपको भी थोड़ा सा आप जो है माइंड मैच कर सकते हो एंड टेस्ट राइड लेने के टाइम पर आप थोड़ा सा ये चीज़ों को ध्यान रख के फिर then you can be in a better position to decide. दोस्तों आज के डेट पे अगर ये दोनों मोटरसाइकिल में से कोई एक मोटरसाइकिल मुझे पिक करना है तो जनरली सब वीडियोस में जो वर्डिक्ट लास्ट में होता है, मैं पहले आपको ये वर्डिक्ट कर देता हूँ ताकि यहाँ से आपको फिर डिसाइड करना है कि वीडियो को आगे तक देखना है नहीं देखना है। अगर ये आपके इंटरेस्ट पे आता है तो आप कंटिन्यू कर सकते हो। तो आज के डेट पे अगर मुझे पिक करना है, जैसे इमेजिन कि मेरे पास मान लो कि इन दोनों में से कोई मोटरसाइकिल नहीं है, अब तो मेरे पास हिमालयन है लेकिन नहीं है, एंड दोनों के दोनों मोटरसाइकिल मेरे घर पे कोई लेके आया कि भाई आपको जो इन दोनों मोटरसाइकिल में से एक मोटरसाइकिल रखना है, and for the matter of fact that कि मैंने ऑलरेडी दोनों मोटरसाइकिल को काफ़ी सारा चलाया है, एक्सपीरियंस है, तो उस हिसाब से अगर देखोगे तो I will pick the Scrambler. Scrambler क्यों पिक करूंगा? फॉर कपल ऑफ रीजंस। सबसे पहला रीजन जो मेरा बनने वाला वो है the Scrambler is more of a do it all type of motorcycle. आप ये do it more का जो चीज़ है उसको सेकंड पॉइंट पे रखते हैं, लेकिन वो प्राइमरी पॉइंट है, लेकिन सेकंड पे डिफाइन करेंगे, थोड़ा लंबा वाला है। पहला वाला पॉइंट मेरे लिए ये रहेगा कि आज के डेट पे, राइट एट this moment, मतलब जनवरी फिफ्थ आज जो डेट है, आज के डेट पे मैं स्क्रैम्बलर एक एक रीजन के लिए पहले पिक करना चाहूंगा because of the tubeless tyre kit, जो कि हिमालयन पे स्पोक व्हील के साथ आता है। I know कि यार रॉयल एनफील्ड ने जो है अनाउंस किया है कि उन्होंने वो जो है स्पोक व्हील, मतलब ट्यूबलेस स्पोक व्हील्स जो है देंगे, लेकिन कब देंगे उसका कोई खबर नहीं है।
मुझे ना कहीं कहीं ना कहीं ये थोड़ा सा मुझे चिढ़ आता है ऐसे जो ब्रांड्स ऐसे काम करते हैं कि जब लॉन्च करते हैं तब दिखा देते हैं कि देखो हमारे पास ये है वो है, लेकिन फिर आप जब बाइक खरीदते हो तब आपके पास ऑप्शन नहीं रहता है and you just buy the bare minimum bike and then you have to spend more and more money to add things to it. For example जैसे lowering lower seat, I strongly wish that कि रॉयल एनफील्ड जब ये बाइक बेच रहा था तभी हमको ऑप्शन ही देता कि यार सर आप जो है रेगुलर वाला सीट को मतलब ओमिट करके you can go for the lowering seat. I would have been really happy. मेरा छोड़ दो, अगर वो सीट तीन चार हज़ार के भी आएगा I can easily buy them, so not a problem. But बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे जो लोन्स लेके बाइक ले रहे हैं, जो भी कर रहे हैं, उनके लिए एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा चीज़ें जो ना, अब आप इमेजिन करो कोई अगर एक लोन पे ले रहा है, people how people buy motorcycle, मुझे लगता है कि मैक्सिमम लोग वैसे ही खरीदते हैं। जिनके पास पैसा है वो कभी ये शायद सोच समझ नहीं पाएंगे, लेकिन मैं ये सबसे गुजरा हुआ हूँ पास से, तो I can understand. एक लगभग चार लाख रुपए की बाइक खरीदना is not a joke for lot of people. लोगों की बहुत ड्रीम्स रहता है, तो वो क्या करते हैं कि पचास हज़ार, साठ हज़ार, सत्तर हज़ार या एक लाख मैक्स अरेंज करके डाउन पेमेंट देते हैं, बाकी के ढाई तीन लाख जो होता है वो ई एम आई पे लेते हैं। अब क्या होता है जब आप डे वन से मतलब जो मोटरसाइकिल लेते हो उसमें जो जो चीज़ें आता है उसमें क्या होता है, ये चीज़ बन जाता है कि चलो ठीक है आपने पचास हज़ार दे दिया, एक लाख दे दिया एंड then आप ई एम आई पे बाकी चीज़ें कर लिए। But when brands sell expensive stuff as accessory and वो भी रिक्वायर्ड एक्सेसरी, मतलब एक्सेसरी भी नहीं है, it's a requirement. Spoke wheel tubeless tyre kit जो मतलब ट्यूबलेस स्पोक व्हील जो है आज के डेट पे लेना is a requirement. I will never call it as an accessory या ऑप्शनल किट। यार वो ऑप्शनल नहीं बनना चाहिए। ट्वेंटी ट्वेंटी फोर पे कोई अगर बाइक खरीद रहा है, they should never go for a bike that that has a tubed kit. नहीं, हर किसी को भाई लाइफ में इतना एडवेंचर नहीं चाहिए, मुझे तो नहीं चाहिए। मेरा मतलब एक बार अफ्रीका ट्विन जो मतलब ट्यूब ट्यूबलेस ट्यूब टायर के साथ था, एक बार पंक्चर हो गया था लद्दाख जाने के रास्ते पे, यार मेरे वाट लग गया था। उस दिन मैंने डिसाइड किया साला डेढ़ लाख आए दो लाख आए, मैं आया बैंगलोर डेढ़ लाख स्पेंड करके मैंने लगाया वो। तो that is how it is important, because यार मैं ट्रैवल लीजर के लिए करता हूँ, मुझे खुशी मिलता है ट्रैवल से। I don't want to end up being a mechanic on a road, नहीं करना है मुझे, तो वो बात है। तो अब क्या होता है ना, बाइक तो उन्होंने ले लिया, अब बाद में ये जब किट लॉन्च होगा तो थर्टी फाइव फोर्टी थाउजेंड इसकी कॉस्ट डेफिनेटली आने वाला है। इनफैक्ट मुझे लगता है पचास हज़ार आएगा एक्सेसरी जैसे लोग। पता है, ये मुझे पूरा पता है कि आर ई ऐसे ही गेम करेगा। आ, अब जब मान लो कि छः महीना या एक साल के बाद जब भी वो लॉन्च करेंगे, वो क्या करेंगे, एक नया वर्जन बना देंगे जिसमें अगर आप वो वाला वर्जन लेते हो तो मतलब खरीदने के टाइम पे it will be like thirty thirty five thousand expensive than the regular ones. लेकिन अगर आप वही चीज़ों को एक्सेसरी जैसा लेना चाहते हो, in that case you have to pay fifty thousand more. वो इसलिए करा जाता है ताकि उनकी टॉप वर्जन मोटरसाइकिल ज़्यादा बिके। आपने एक चीज़ मार्क किया होगा कि हर शोरूम से जो डिलीवरी जा रहा है most of them are black, Hanle black, क्योंकि जो ये एक मैन्युफैक्चरिंग की मैन्युफैक्चरर्स की हमेशा से एक आदत रहा है, एक प्रैक्टिस रहा है कि वो लोग हमेशा पुश करना चाहेंगे अपने एक्सपेंसिव वर्जन्स को, कि अगर आपको पहले मोटरसाइकिल चाहिए तो आप you go for the expensive one only, we don't have the मतलब वो सस्ता वाला आपको लेट मिलेगा। सब में स्कॉर्पियो में भी वही होता है। देखो मैंने लिया, मुझे शायद जेड एट एल ऑटोमेटिक तो ज़रूरत था, लेकिन पूरा टॉप एंड वो ज़रूरत नहीं था, शायद उससे एक वर्जन नीचे होता तब भी चल जाता है, लेकिन ऑप्शन नहीं है ना आपको।
अगर आप लेना है तो आप एक्सपेंसिव लो, नहीं तो वेट करो छः महीना आठ महीना दस महीना ऐसे चलेगा। तो ये होता है। अब चीज़ ये बन जाता है जो ईएमआई पे लिया है उसके लिए फिर से या तीस चालीस हज़ार या पचास हज़ार फिर से कैश में उसको पे करना पड़ेगा, that's a big task. तो ये एक चीज़ है। सीट का कम से कम सीट का तो ऑप्शनल करके देते हैं। अभी तक मैं हमेशा हमेशा इनफील्ड को फोन करता हूँ कि यार सीट आया क्या एक्सेसरी आपने दिखा दिया, why don't you launch those accessories from day one यार। सीट के लिए तो कम से कम आपको कोई एफ आई क्या बोलते हैं सर्टिफिकेशन की जरूरत नहीं होता है जिसकी वजह से वो पड़ा है। आप डे वन से लॉन्च कर लो या फिर गाड़ी के साथ ही पुश कर लो, जिसको जो चाहिए वो उसके ऑप्शन के हिसाब से ले लेगा। चलो वो भी नहीं हुआ। स्पोक व्हील का ऑनेस्ट स्पीकिंग वो बहुत बड़ा ज़रूरी है एंड वो बहुत ज़्यादा मायना रखता है कि मोटरसाइकिल के डिसीजन मेकिंग में। चलो ये हो गया। सेकेंड रीज़न ये है कि जो मैंने आपको बताया कि हमारी रिक्वायरमेंट क्या है। जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि कोई नॉर्मल सा बंदा है जिसको एक तीन चार लाख में गाड़ी खरीदना है, मैक्सिमम लोग करते क्या हैं, उनकी परसेंटेज में कैलकुलेट करते हैं कि क्या क्या करते हैं। हिमालयन जो है मुझे पर्सनली फील होता है ऑफ रोड के लिए अनडाउटेडली दी स्क्रैम्बलर से वो बेटर बाइक है। हाईवे पे भी अनडाउटेडली वो स्क्रैम्बलर से बेटर है। सिटी में वो डेफिनेटली स्क्रैम्बलर से खराब बाइक है, मतलब स्क्रैम्बलर इज बेटर. अब बात यह है कि कितना बेटर या कितना खराब। अगर हम ऑफ रोड की बात करें तो जो कुछ चीज़ें हिमालयन कर लेगा उसका सेवेंटी परसेंट चीज़ें स्क्रैम्बलर भी कर लेगा, I am sure. Highway पे भी सिमिलर है, अगर मान लो कि हिमालयन को दस पॉइंट मिलता दस से, तो स्क्रैम्बलर को भी सेवन सेवन एंड हाफ मिलेगा। ऐसा नहीं कि वो बहुत अनकंफर्टेबल हो जाएगा। एक विंडशील्ड लगा हुआ और स्क्रैम्बलर भी हाईवे पे मस्त बाइक बन जाता है। हिमालयन की वेट जो है एडवांटेज बन जाता है हाईवे पे, थोड़ा और दबा हुआ रहता है, थोड़ा सेटल्ड रहता है, स्क्रैम्बलर थोड़ा कूदेगा थोड़ा सा, लेकिन सस्पेंशन सेटअप केटीएम जैसा नहीं है स्क्रैम्बलर में, बेटर सेटअप है, इसलिए स्क्रैम्बलर भी बहुत अच्छा कंफर्ट होता है। अब आ जाते हैं सिटी पे। सिटी पे ऐसा है कि हिमालयन और स्क्रैम्बलर, स्क्रैम्बलर को अगर दस पॉइंट मिलेगा, हिमालयन को वहाँ पे फोर या फाइव मिलेगा। रीजंस बहुत सारे रीजन है। एक जो है देखो लंबा व्हील बेस है, ऑलमोस्ट हंड्रेड एम एम की जो है मतलब व्हील बेस की डिफरेंस है, हिमालयन इज लॉन्गर. तो लंबा व्हील बेस थोड़ा सा ट्रैफिक में मैन्यूवर करना उतना फन नहीं है इसके कंपैरिजन में। सेकेंड जो है क्लच की फील, हिमालयन के क्लच की feel is not as light as the Scrambler. Scrambler का जो क्लच है एक फिंगर में आप ऐसा ऑपरेट कर सकते हो, हिमालयन के लिए मिनिमम तीन फिंगर चाहिए, so you need some effort. तो हमारा क्या होता है जनरली ऑफिस ये सब के टाइम पे अगर आप ट्रैफिक में जाते हो आपको बहुत सारा वो गियर शिफ्टिंग वो सब करना पड़ता है। थर्ड चीज़ क्या है, twenty one inch and nineteen inch, ये बहुत बड़ा डिफरेंस है। ट्वेंटी वन इंच का एक ही एक जो है एडवांटेज वो है ऑफ रोड्स पे, ऑफ रोड वो बेहतर करता है, उसके अलावा कोई एडवांटेज नहीं है, बाकी सब डिसएडवांटेज है। कॉर्नर के लिए ट्वेंटी वन इंच बेस्ट नहीं है, nineteen inch is comparatively better than the twenty one inch. अब ब्रेकिंग परफॉर्मेंस भी ट्वेंटी वन इंच पे उतना ज़्यादा अच्छा नहीं रहता कंपेयर टू the nineteen inch, थोड़ा थोड़ा डिफरेंसेस है। And then handling of course आप जब मैन्यूवर करते हो वो सब में भी होता है, तो थोड़ा सा आप देखोगे nineteen inch has better advantage, वो ऑफ रोड भी कर लेता है एंड uh, अच्छे रोड भी कर लेता है, सिटी भी बहुत अच्छा तरह से कर लेता है, तो वो है। लोगों की अगर रिक्वायरमेंट को परसेंटेज के हिसाब से कैलकुलेट करोगे, I am sure कि ऑफ रोडिंग जो है 95% जनता नहीं करते हैं, ऑनेस्टली स्पीकिंग। मैं भी बहुत ज़्यादा ऑफ रोड नहीं करता, मतलब कभी कभी ट्रेल पर चला जाता हूँ, बस वही है, लेकिन वो हार्डकोर वाला नहीं करता मैं भी वो 95% जनता में हूँ। अब जैसे लद्दाख भी जाते हैं, देखो लास्ट टाइम मैंने जब लद्दाख, तो अभी रिसेंटली क्या हुआ था, me and my wife are discussing कि यार हम लोग जो है नेक्स्ट अपग्रेड क्या रहेगा स्कॉर्पियो के बारे में। Then we thought कि यार फॉर्च्यूनर रहना चाहिए। फिर हमें लगा कि यार स्कॉर्पियो से फॉर्च्यूनर कितना बड़ा जंप होगा, I think बहुत बड़ा ज़्यादा नहीं होगा। फिर हमने सोचा यार हमें क्या फोर व्हील ड्राइव गाड़ी चाहिए, तो हो सकता है कि नेक्स्ट टाइम एक वॉल्वो वॉल्वो कुछ गाड़ी लेते हैं, ऐसे हमने सोचा, ठीक है। फिर then my wife said कि यार फोर व्हील ड्राइव नहीं रहेगा, कहीं अटक जाएंगे। Then I said कि लिटरली टेल मी कि पिछले कुछ सालों में हम लोग ऐसे कौन सी जगह गए जहाँ पे हमें लगा कि हम अटक जाएंगे। लिटरली फोर व्हील ड्राइव हमने स्कॉर्पियो पे पूरा ज़ंस्कार, पूरा लद्दाख कर लिया, कहीं भी यूज़ नहीं किए थे। कहाँ यूज़ किए पता है, जो होता है ना खुजली होता है आपके पास अगर एक ऑफ रोड कैपेबल कुछ रहता है, then what we started doing is loop roads रहता है ना, उसको क्या बोलते हैं, हेयर पिन घाट्स, ऐसे ऐसे रोड्स रहता है। तो हमने क्या किया, शॉर्टकट लेने लगा, जहाँ पे रोड नहीं है वो जो शॉर्टकट होता है ना वो डिस्प्लेसमेंट से जाता है, हमने वो सब लेने लगा, जहाँ से आर्मी ट्रक वर्क सब आते रहते हैं उससे लिया, क्योंकि हमें टेस्ट करना है अपना फोर व्हील ड्राइव। तो मुझे कभी कभी लगता है कि आपके पास वो फोर व्हील का ऑप्शन या फिर वो ऑफ रोड कैपेबिलिटी रहने से ना आप अननेसेसरीली रिस्क लेने लगोगे। तो this was one of such thing that happened. तो उस हिसाब से मुझे लगता है कि अच्छा मान लो कि लद्दाख की बात है, आजकल लद्दाख में पाँच परसेंट ऑफ रोड मिलता है। नॉर्थ ईस्ट भी चले जाओ, अगर आप नॉर्मल वाला ट्रैक पे जाते हो उसमें भी पाँच परसेंट ऑफ रोड मिलता है। बाकी जो अगर आप कोर जाते हो तो, लेकिन कितने सारे लोग कोर जाते हैं, सब कोई तो नॉर्मल वाला ट्रैक ही फॉलो करते हैं जिसमें पाँच परसेंट ऑफ रोड है। तो आप एक्सेप्शन पे क्यों बाइक खरीदना चाहते हो? आप उसके लिए बाइक के बारे में सोचो जो आपका प्राइमरी रिक्वायरमेंट है। तो जैसे मैंने बताया कि प्राइमरी रिक्वायरमेंट लोगों को जनरली क्या होता है ना, सिटी विटी में वो चलता है, तो इसलिए वो प्राइमरी बन गया। फिर हाईवे जो है फिफ्टी फिफ्टी है, मतलब बहुत सारे लोगों को हाईवे में ट्रिप करना है, वो सब है। सो वहाँ पे डेफिनेटली हिमालयन बहुत अच्छा करेगा। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया स्क्रैम्बलर उसका सेवेंटी फाइव परसेंट करेगा, तो वो है बात, और सेवेंटी फाइव परसेंट भी लोगों के लिए ज़्यादा है। आज के डेट पे I would prefer taking, और दोनों मैंने आपको दोनों के दोनों रीजंस बता दिया। आप छोटे छोटे चीज़ों पे देखते हैं कि अगर एक एक टॉपिक लेके चलते हैं, सबसे सबसे पहले बात करते हैं वेट की। तो वेट में डेफिनेटली स्क्रैम्बलर को एडवांटेज है। देखो स्पेक में नौ किलो या दस किलो की डिफरेंस है, लेकिन स्क्रैम्बलर बहुत ज़्यादा लाइट फील करवाता है because उसकी वेट मैनेजमेंट थोड़ा बेटर है कंपेयर टू the Himalayan, इसलिए हिमालयन थोड़ा हैवी फील होता है, थोड़ा लाइट होता है, तो वो डिफरेंस है। तो शॉर्ट हाइट राइडर्स के लिए हैवी बाइक्स थोड़ा डिफिकल्ट होता है। बट हाइट पे आ जाते हैं, सीट हाइट के हिसाब से देखोगे हिमालयन को एडवांटेज है, एट ट्वेंटी फाइव है, ये एट थर्टी फाइव है। लेकिन आपको बता देता हूँ because it's a light motorcycle, eight thirty five doesn't feel so tall, मतलब आपको ईजी होता है चलाने में, लेफ्ट राइट मोड़ने में, आगे पीछे करने में, वो सब में आपको जो है लाइट फील होता है। देखो जब बाइक चलने लगता है तेज तब तो यार कोई टेंशन नहीं, तब तो कोई वेट की मजरा नहीं है, कोई सीट हाइट की मजरा नहीं है। मेन है सिटी में कम्यूट करना, आगे पीछे करना, पार्किंग से निकालना, वो सब में जो है वेट थोड़ा मैटर करता है, वहाँ पे थोड़ा हाइट भी मैटर करता है। सो उस हिसाब से eight twenty five, eight thirty five trust me बहुत ज़्यादा डिफरेंस नहीं फील होगा। यहाँ पे जो वेट आपको हिमालयन पे ज़्यादा मिलता है वो यहाँ पे सब्सिट्यूट हो जाता है, तो उसके हिसाब से नहीं होता है।
हाँ, लेकिन हिमालयन में कम से कम आपके पास ऑप्शन है कि आप सीट को हाइड भी कर सकते हो, आप एक लो सीट भी लगा सकते हो, वो स्क्रैम्बलर में नहीं है। उस हिसाब से हिमालयन को डेफिनेटली पॉइंट मिलता है यहाँ पे। बेटर इक्विप्ड अगर आप देखोगे, लोगों को ये लगता है कि हिमालयन बेटर इक्विप्ड है, लेकिन मुझे लगता है एक्चुअली स्क्रैम्बलर बेटर इक्विप्ड है। लोगों को इसलिए बेटर इक्विप्ड हिमालयन लगता है because उसमें वो कलर वाला डैशबोर्ड दिया, उसके साथ आप मोबाइल कनेक्ट पर कर पाओगे। लेकिन आपने खुद देखा कि मोबाइल कनेक्ट करने का भी उसमें दिक्कतें हैं, जो आगे चल के सॉल्व हो जाए तो मे बी कुछ और बात हो सकता है। लेकिन हाँ, अब के लिए वो बहुत ज़्यादा कुछ ऐसा यूजफुल फीचर नहीं है। स्क्रीन बहुत अच्छा है, लेकिन उसको हम इक्विपमेंट नहीं कहेंगे, हम इक्विप उसको कहेंगे जो हमारे day to day riding habits में कहीं ना कहीं मदद करे। सबसे पहली बात है कि ट्रैक्शन कंट्रोल, जो कि हिमालयन में नहीं है और इसमें है, ये एक बहुत बड़ी चीज़ है। इसकी आप, आप सोचो कि पैसा खर्च हुआ है वहाँ पे ट्रैक्शन कंट्रोल सिस्टम में, तो वो है इसमें। सेकेंड चीज़ जो मेरे लिए बेसिक रिक्वायरमेंट है वो है नकल गार्ड्स। यार इवन एक्सपल्स को नकल गार्ड आता है, why no knuckle guards on the Himalayan, why charging extra for that? Again you have to go for accessory, extra fitting करो, वो all that is not required. Scrambler पे नकल गार्ड स्टैंडर्ड आता है। देखो बेसिक सा नकल गार्ड रहना एडवेंचर बाइक्स में बहुत ज़रूरी है, स्क्रैम्बलर में है, इसमें नहीं है, एक बहुत बड़ी डिसएडवांटेज है फॉर श्योर। वाइब्रेशंस की बात करते हैं, एक्चुअली दोनों के दोनों मोटरसाइकिल में वाइब्रेशन है, ऐसे भी नहीं कि हिमालयन कोई बहुत ज़्यादा कुछ तोप काम कर लिया उसमें बिल्कुल वाइब्रेशन नहीं, नहीं है। देखो दोनों में थोड़ा डिफरेंट आरपीएम पे आता है, लेकिन सच बताता हूँ दोनों बाइक्स में मुझे, मुझे जनरली ना I hate vibrations. Royal Enfield के जो पुराना बाइक होता था उसमें भी मुझे चिढ़ आता था, केटीएम पे भी जो आता है वो भी मुझे चिढ़ आता है, लेकिन इन दोनों बाइक में बहुत ज़्यादा वाइब्रेशंस नहीं है। I know कि बहुत सारे लोग हाईलाइट कर रहे हैं कि स्क्रैम्बलर पे अस्सी नब्बे पे वाइब्रेशन है, बट ट्रस्ट मी, देखो जब वाइब्रेशन आपकी परफॉर्मेंस को रोक देता है, मतलब आपको लगता है कि भाई इससे आगे मुझे खींचना नहीं है, नहीं तो ये इंजन फट जाएगा या फिर मेरा हाथ पैर कहीं निकल जाएगा वाइब्रेशन से या ऐसा कुछ जो, जो कि परफॉर्मेंस को रोकेगा, तब आपको अनोइंग लगेगा। इसमें ऐसा कि अगर मान लो बज आता है तो आप रेव करते हो, फिर वो परफॉर्मेंस ऊपर ऊपर जाता है, दोनों बाइक्स में वही चीज़ है, तो उसमें आपको कोई नहीं लगेगा कि यार वाइब्रेशन परफॉर्मेंस को लिमिट कर रहा है, वो है बात। सो वो डिफरेंस है आई थिंक दोनों में, दोनों के दोनों ठीक है, मतलब बहुत ज़्यादा हाई रिफाइंड नहीं है, लेकिन एक बात है कि यार इतने इतने बड़े बड़े इंजन कर रहे हैं तो डेफिनेटली पावर जब इतना निकाल रहे हो तो वाइब्रेशन होगा ही, सिंगल सिलेंडर में आप कुछ कर नहीं सकते, थोड़ा बहुत वाइब्रेशन रहेगा ही रहेगा। इवन मुझे लगता है कि होंडा पे भी होगा। इनफैक्ट आपको पता होगा कि नहीं, होंडा फाइव हंड्रेड एक्स जो C B five hundred X था वो ट्विन सिलेंडर था, फिर भी उसमें मुझे हंड्रेड ट्वेंटी के बाद थोड़ा सा वाइब्रेशन फील होता था, तो उतना तो रहता ही है, तो इसलिए प्लस माइनस। सस्पेंशन सेटअप अगर हम दोनों की बात करेंगे, definitely Himalayan has a better suspension setup, but again मैं बोलना चाहूँगा that's on off roads. Regular road पे मैंने देखा कि स्क्रैम्बलर की सस्पेंशन भी बहुत अच्छा है, बट ट्रैवल बहुत ज़्यादा नहीं है, लेकिन वो भी जैसे पॉट होल्स को बहुत अच्छी तरह से मैनेज करता है, हिमालयन तो करता ही है, लेकिन ये भी अच्छी तरह से मैनेज करता है। तो रेगुलर यूसेज में आपको सस्पेंशन का बहुत ज़्यादा कुछ डिफरेंस दोनों में आने वाला नहीं है। इनफैक्ट देखो लॉन्ग ट्रैवल सस्पेंस में एक, एक प्रॉब्लम होता है कि हाईवे पे थोड़ा डाइव होता है, मतलब जब आप फ्रंट ब्रेक लगाते हो आगे गाड़ी से झुकता है तो आपको थोड़ा कॉन्फिडेंस लूज होता है ब्रेकिंग करने में, थोड़ा सा आपको लगता है कि ब्रेकिंग डिस्टेंस ज़्यादा हो रहा है। तो that way Scrambler has good brakes and वो सस्पेंशन सेटअप मुझे अच्छा लगता है। ओवरऑल कंफर्ट की बात करेंगे तो अगर सिंगल राइडर यूसेज है I think दोनों के दोनों बाइक्स बहुत कंफर्टेबल है। इवन Scrambler की जो सीट की क्वालिटी बहुत अच्छा है, वाइड है, स्पेशियस है, it feels really nice, riding posture is upright, बहुत अच्छा है। हिमालयन में भी बहुत अच्छा है सिटिंग सेटअप एंड एवरीथिंग। अगर आप पिलियन के हिसाब से देखोगे I think Himalayan has advantage. Pillion के साथ with luggage I think Himalayan has more scope, क्योंकि गाड़ी थोड़ी बड़ा बड़ा है compare to the Scrambler. Same goes for the fuel range also. Fuel tank देखो, फ्यूल जो फ्यूल की जो माइलेज है दोनों की तो सेम रहेगा, ऑलमोस्ट सेम सेम टाइप की पावर वावर डिलीवर कर रहा है तो सेम रहेगा, बट टैंक रेंज जो हिमालयन में थोड़ा ज़्यादा है कंपेयर टू the Scrambler. तो आपको यहाँ पे 100 किलोमीटर, एक सौ, I think 100 kilometre का डिफरेंस ऑलमोस्ट रहेगा जो full tank to full full tank में, उतना डिफरेंस तो डेफिनेटली रहेगा। ब्रेकिंग मुझे पर्सनली दोनों बाइक्स की अच्छी लगा। टायर, स्टॉक टायर्स हाईवे पे चलेगा, लेकिन ऑफ रोड के लिए दोनों के दोनों टायर्स आपको चेंज करना पड़ेगा। मैंने रिसेंटली अपना टायर चेंज किया। अच्छा, जो हम लोग स्पोक व्हील जो ट्यूबलेस के बारे में बात कर रहे थे, एक चीज़ आपको बताना चाहता हूँ। जो लोग सोच रहे हैं कि यार हिमालयन अगर हमारे पास है, हमारे पास टूल्स रहेगा, हम लोग खुद से टायर को जो है निकाल के, ट्यूब निकाल के पंक्चर फिक्स कर लेंगे, trust me it's going to be a difficult job, because Himalayan के साथ क्या है ना, बाई डिफॉल्ट आ रहा है ट्यूबलेस टायर। ट्यूबलेस टायर के साथ क्या होता है ना, उसकी जो वॉल रहता है, टायर की वॉल थोड़ा थिक रहता है compare to a tube tyre. Tube tyre में क्या होता है, because already tube is also acting as one layer, तो इसके वजह से उसका जनरली जो, जो वॉल की थिकनेस रहता है वो थोड़ा सॉफ्ट रहता है। आप कोई भी जाके टायर देख लो, आपको समझ में आएगा। ट्यूबलेस टायर की थिकनेस थोड़ा अलग रहता है क्योंकि और कोई लेयर नहीं है, वही हवा को होल्ड करता है, राइट। लेकिन इसकी दिक्कत क्या है पता है, अब ऑलरेडी ये टायर थिक है, उसके अंदर एक ट्यूब भी है, सो जब आप इसको रिम से निकालने की कोशिश करते हो, it's a tough job. Tube वाली टायर की जो टायर रहता है ना, वो रिम से निकालना is very easy. Like for example आप एक्सपल्स ले लो, एक्सपल्स से अगर आप देखोगे ना टायर निकालना इट्स वेरी ईजी। लेकिन सेम चीज़ आपको अगर याद होगा, इंटरसेप्टर जब लॉन्च हुआ था तो इंटरसेप्टर का जो टायर आता था उसको निकालना बहुत डिफिकल्ट है, थिक मतलब वॉल है। इसमें भी सिमिलर केस है। जब मैं गया था राइज मोटर के टायर्स चेंज करने के लिए, I went to Tyre Empire which is a premium store, मतलब सुपर बाइक्स की टायर भी वो लोग चेंज करते हैं। It was a tough job for that guy to open the tyre, मतलब वो टायर को रिमूव करके टायर डालना वाज अ टफ जॉब। मतलब इतना थिक टायर, वो हैवी है, आप वो सीएट का टायर को होल्ड करोगे, I have it here only, it's quite heavy man. तो वो जो है लोगों को पागल कर देगा। मतलब अगर कहीं पंक्चर वंक्चर हो गया ना, आप वाट लग जाएगा आपका वो चेंज करने में। एक बार पंक्चर होगा ना पक्का आप बोलोगे आए तो मैं बाइक बेच दूंगा या फिर वेट करूंगा कब आरी लेके आएगा ट्यूबलेस किट, एंड उसका जो भी प्राइस होगा मैं खरीद लूंगा। सो वो सीन है। चीज़ क्या है ना, उसको फिर लगाना भी इज़ अ कैच, मतलब उसको जो सेट करके वो रॉड को अंदर डालना इज़ अ टफ जॉब यार, मतलब दो आदमी तो चाहिए चाहिए। तो ये सब दिक्कतें हैं, इसलिए मैं ट्यूब वाले जो ट्यूब और ट्यूबलेस की पॉइंट पे बहुत ज़्यादा स्ट्रेस दे दिया जानबूझ के। अगर हम टॉप स्पीड की बात करेंगे तो I think top speed भी मोर और लेस दोनों का सेम रहेगा। हिमालयन थोड़ा ईजी रहेगा क्योंकि because of the design तो थोड़ा विंड ब्लास्ट आपको मतलब राइडर को कम लगेगा, विंडशील्ड भी है। अगर आपको टूरिंग Scrambler के साथ करना है तो विंडशील्ड तो मैंडेटरी आपको लगाना पड़ेगा। तो उस हिसाब से I think थोड़ा सा हिमालयन आगे रह सकता है, बट लगभग जो है दोनों सेम रहेंगे। मैं वैसे बहुत ज़्यादा टॉप स्पीड बंदा नहीं है तो इसके ऊपर ज़्यादा हाईलाइट नहीं कर पाऊंगा। नेक्स्ट जो पॉइंट है दोस्तों, हम आ जाते हैं रिलायबिलिटी के ऊपर। मुझे यहाँ पे पर्सनली फील होता है कि जो Scrambler रहेगा वो थोड़ा सा ज़्यादा रिलायबल रहेगा compare to the Himalayan for multiple reasons, क्योंकि एक जो है इनकी इंजन जो है ऑलरेडी प्रूवन है, मतलब ऑलरेडी बजाज और के टी एम पे चल रहा है इंजन काफ़ी सालों से, तो प्रूवन इंजन है, तो इसमें प्रॉब्लम्स, इंजन रिलेटेड प्रॉब्लम्स आना बहुत कम चांसेस है। वेरास एनफील्ड के लिए नया इंजन है तो पहले छः महीना तो आपको टेंशन कर लेगा। आपने बहुत सारा वीडियोस भी देखा होगा इसमें टैपेट नॉइज ये वो सब कुछ आ रहा है, तो वो सब आप देखने, देखे ही होंगे। तो वैसे छोटा मोटा खुटपुट आता ही रहेगा। मुझे लगता है कि छः महीने के बाद हिमालयन जो है बेटर प्रोडक्ट बन जाएगा जब ये सारे प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। इनफैक्ट आपको बताता हूँ, जैसे मेरे सर्विस के टाइम पे भी मेरा कोन सेट का मतलब साउंड आ रहा था, खट खट करके आ रहा था, लूज था। इनफैक्ट बहुत सारे अलग लोगों का भी सेम इशू आया है। देखो मेरा पॉइंट ये है कि ये जो कोन सेट वाला इशू है इसके बारे में मैंने कोई एक्सक्लूसिव वीडियो नहीं बनाया, लेकिन मैं ये बताना चाहता हूँ ये वीडियो पे कि ये जो कोन सेट की प्रॉब्लम यार हिमालयन की जन्म से है, मतलब जब से हिमालयन पैदा हुआ है, पुराना वाला हिमालयन, तब से है, और अभी बुढ़ापे पे आ गया तब भी ये प्रॉब्लम चल रहा है। आरी को I think यहाँ पे थोड़ा फोकस करना चाहिए कि यार ऐसे छोटे मोटे चीज़ों को आपको पहले ही सॉल्व करके जाना चाहिए। कस्टमर के पास आने के बाद why would customer be patient, क्योंकि अब मेरे साथ भी ऐसे हुआ ना कि यार वो सीन क्या बना कि कौन सेट का जो इशू को सॉल्व करने के लिए आरी का मतलब तमिलनाडु से मैकेनिक्स आते हैं, because they don't want to take a chance, they want to understand कि what exactly is the problem, वो लोग खुद सॉल्व करना चाहते हैं, which is a great thing, क्योंकि अभी they are very serious, that shows the seriousness, I am very happy for that. लेकिन वही है कि ये छोटे छोटे प्रॉब्लम, ये सब प्रॉब्लम क्यों आ गए, बेसिक सी चीज़ें मतलब सॉल्व तो करके देना चाहिए। तो उस हिसाब से बोल रहा हूँ कि रिलायबिलिटी थोड़ा सा मुझे लगता है कि स्क्रैम्बलर पे होगा। Now coming down to service centre, यार यहाँ पे आरी को कोई हरा नहीं पाएगा because lot of service centres, Triumph की सर्विस सेंटर्स बहुत लिमिटेड है, इसलिए मैंने आपको बताया। मैं because I belong to Bangalore, so Bangalore में आसपास मेरा सर्विस सेंटर है, दो तीन अभी सर्विस सेंटर हो गया, तो I don't have to worry. लेकिन अगर आप रूरल एरिया से हो या दूर हो सिटी से, सर्विस सेंटर से दूर है, then I think for you right now buying a Triumph is a difficult job. Maybe future में आप सोच सकते हो, लेकिन अभी नहीं। सो दोस्तों ऐसी कुछ मतलब मिला जुला के जो है मैं ओवरऑल आपको बताया। So for me right at this moment I would definitely say कि यार Scrambler is a better purchase. आप ये बोलोगे यार आपने हिमालयन पहले ले लिया, I don't know if I have already discuss that in the video. So देखो मैंने दोनों के दोनों बाइक्स जो बुक किया था, मुझे लगा कि दोनों के दोनों बाइक्स हम लोग जो खरीद लेंगे, लेकिन ऐसा हुआ कि यार हिमालयन मुझे बहुत जल्दी डिलीवरी मिल गया। मैं कभी इमेजिन भी नहीं किया था कि रॉयल एनफील्ड की बाइक मुझे जल्दी डिलीवरी मिल जाएगा, और वही मिल गया। और स्क्रैम्बलर थोड़ा लेट हो रहा था, और उस बीच में क्या हुआ, मैंने और बाकी सब जो पैसा है मैंने उसको कहीं और इन्वेस्ट कर दिया, उस चक्कर पे क्या मेरा पूरा का पूरा पैसा भी ब्लॉक हो गया। अब जो जब स्क्रैम्बलर ऑलरेडी आके पहुंचा है कि मेरे लिए अवेलेबल है राइट now, मैं थोड़ा सा टाइट चल रहा है, लेकिन मैं लूंगा, हो सकता है नेक्स्ट मंथ लूंगा या नेक्स्ट टू नेक्स्ट मंथ में लूंगा, लेकिन definitely I own a Scrambler because that's a motorcycle to be parked in your garage. मतलब वो ऐसी है, it's a good feeling यार, वो बाइक आप देखने से आपको अच्छा लगेगा, चलाने से भी मज़ा आता है, it's a good bike, वैसे एक बाइक रहना चाहिए, तो डेफिनेटली मैं वो बाइक तो रखूँगा। अच्छा, जो मैं, मैंने आपको वर्डिक्ट बताया कि आज के डेट पे मैं प्रेफर करूँगा स्क्रैम्बलर, बट हाँ अगर छः महीने के बाद तब हो सकता है चीज़ें बदल सकता है, जब रॉयल एनफील्ड के पास भी ट्यूबलेस किट आ चुका होगा, सब कुछ हो चुका होगा, तब मे बी हम लोग और एक वीडियो बना सकते हैं। इनफैक्ट हिमालयन को मैं लॉन्ग टूर पे लेके जाऊंगा, स्क्रैम्बलर को भी लॉन्ग टूर पे लेके जाऊंगा, उसके बाद भी आपको और एक डिटेल वीडियो बनाऊंगा, वो जो तब पूरा दोनों के दोनों बाइक्स साइड बाय साइड रहेगा एंड बातें करेंगे। दोस्तों एक चीज़ मैं हाईलाइट करना चाहूँगा, मैंने जितना सारा बहुत सारे वीडियोस आजकल देख रहा हूँ, कहीं ना कहीं मुझे थोड़ा सा फील हो रहा है हिमालयन को लेके ना बहुत सारे क्रिएटर्स थोड़ा बायस्ड है, मुझे फील होता है। ये पर्सनल ओपिनियन है, हो सकता है चीज़ें अलग हो आपके लिए, लेकिन मुझे लगता है कि यार हिमालयन को लेके मतलब लोग ऐसे बोल रहे हैं कि रॉयल एनफील्ड ने तो यार कुछ तो कर दिया, मतलब बहुत कुछ कर दिया, ऐसा कोई बड़ा सा तोप कर दिया। देखो यार रॉयल एनफील्ड क्या अभी मोटरसाइकिल बना रहा है, कितने सालों से बना रहा है, इनके पास बहुत सारा एक्सपीरियंस है, तो ऐसे नहीं कि बहुत ज़्यादा आउट ऑफ the world कुछ प्रोडक्ट लॉन्च कर दे, नहीं। आप में से बहुत सारे लोग ऐसे भी होंगे, आप आके कमेंट भी करेंगे जो रॉयल एनफील्ड के फैन फॉलोअर रहेंगे, मैंने देखा यार बहुत अजीब से फॉलोअर्स हैं। देखो यार एक चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहता हूँ, कोई भी बाइक कोई भी मोटरसाइकिल दुनिया में परफेक्ट नहीं होता है, हर चीज़ में कुछ अच्छा ही कुछ बुरा ही रहता है। पॉइंट क्या पता है, आप शायद एक ओनर के हिसाब से आप जो बुराई को है उसको नेग्लेक्ट कर सकते हो, या फिर आप बोल सकते हो नहीं मेरे लिए अच्छा है, लेकिन अगर मैं एक यूट्यूबर बन के जिसका काम है कि सब कुछ दिखाना एज it is, अगर मैं वो काम करने लगूंगी नहीं यार बुराई नहीं बोलते हैं लोग बिगड़ जाएंगे, अगर मैं भी वही करने लगूँ तो फ़ायदा क्या है। देखो I am a motorcycle rider, मुझे मोटरसाइकिल से बहुत प्यार है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं बायस होके आपको रिव्यू दूँ। अगर बायस होके मैं बताऊंगा तो फिर कोई पॉइंट नहीं है। So that's about it friends, thank you so much for watching video. उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अगर अच्छा लगा हो तो एक थम्स अप दे दीजिए। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है do let me know in the comment section video, I try to answer them. Bye bye. ठीक। और डेफिनेटली दोस्तों आप लोग कमेंट्स में बताओ कि आपका फेवरेट कौन सा, अगर आज के डेट पे आपको मोटरसाइकिल खरीदना आपने कौन से पर डिसाइड किया। और अरे आपको और एक चीज़ बताया नहीं, वो मैं बताऊंगा। इस बीच मैंने और एक गड़बड़ किया, मतलब और एक मोटरसाइकिल भी मैंने खरीद लिया है, वो आएगा तो वो बताऊंगा कब आ रहा है। <laughs>